और राइट गाइस तो स्वागत आप सभी कब वैलोर और नुबाइल की एक और नई वीडियो में और आज की वीडियो काफी दाधा स्पेशल होने वाली है विकोज टाइटल और सम्निल देख के आप समझी गए होगे कि जिस चीज के बारे हम इतने टाइम से बात कर रहे हैं इसके लिए कितने दाधा हम एक्साइट थे वो अब फाइनली रिलीज होने वाला है जी हाँ यहाँ यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ वैलोर और नुबाइल के चाइनीज बीटा के बारे में तो येस अभी हमें official confirmation मिल चुकी है कि Valor & Mobile का Chinese beta आने वाला है अब कब वो शुरू होगा क्या है उसकी release date उन सब चीज़ों के बारे हम आगे वीडियो में बात करने वाले है बट उससे पहले कुछ और चीज़े भी मेरे पास वीडियो के लिए है तो वो सारी चीज़े में आपको एक एक करके बताऊंगा तो वीडियो को शुरू करते हैं बट उससे पहले वीडियो को like कर देना और चैनल को subscribe कर देना और बढ़ते हैं तो सबसे पहली न्यूस तो यहां पर यह है कि गेम्स कौन करके यहां पर इवेंट होने वाला है और इस इवेंट में एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि वैलोर और नॉबाइल का हमें ऑफीशल रिवील देखने के लिए मिल सकता है अब यह रिवील क्या हो सकता है कि भाई हो सकता हमें इसका टीजर या कुछ ट्रेलर वगएरा देखने को मिल जाए और इस चीज को लेके ट्वीट किया वैलोर और नॉबाइल लीक से न्यूज ने जो कि एक ट्रस्टिड अकाउंट है तो yes we can expect की 25th को हमें या पर कुछ देखने के लिए मिले अब आज 24 है तो कल 25 होगा तो जो भी भाई कल के दिन में होगा वो मैं एडिट करके डाल दूगा अब अगली जो कीज है इसको देखके कई लोग साइड हो सकते हैं बढ़ ट्रस्ट मी इसको देखके साइड होने की ज़रौत अभी नहीं है तो रीसेंली जो है एना डॉनलर ने वालोरा नोवाइल के बार में कुछ यहां पर बाते गरी हैं तो इस इंटर्विव की थोड़ी सी क्लिप भी में आपको दिखा देता हूं सत्सक्राइब नहीं हैं चूंग बार प्रण अथा एक काँ विवां डिए्ट लांचित्व बाराइब के लिए कि थे एक वडिवां जाउन हैंग उन्हां जाच भी जाँ वे लूड़ी नहां हैंग हैंग्छ पर अविवां कर से बार फिए I can't confirm a lot of the questions that you asked but what I will say is that for us it's really really important that the experience the true experience of Valorant is offered to mobile players and that we're gonna do everything we can to make sure that everything you love about Valorant is true on the mobile version of the game. And they basically said what you can see here and the playtest took place a few weeks ago but reiterates it's not ready for release. So I had tweet where I saw my live stream but if you haven't seen it then I'll tell you later. So basically Anna Donlan who interviewed me was saying that Valorant mobile is very heavily on its development and very fast. But it was the playtest in China in which there were many screenshots from the league. So to see that this is not ready. So yes these people want to give the best experience to mobile players. And it's just a little bit of time. and now finally it's a lot of news. So you have 130 people already registered. So you have a limited closed beta. रहने वाला है इसको आप एक प्राइवेट बीटा भी कह सकते हो जो कि सिर्फ चाइना के लिए लॉंच होने वाला है. अब अदर देन चाइना आप लोग कुछ-कुछ चीज़े मैं आपको बता देता हूं कि यह जो बीटा है यह सिर्फ एंड्रोइड डिबाइस के लिए ही है तो अगर आप पर आई-उस है तो यह बेसिकली वर्चॉल नंबर्स होते हैं और फिर इसिम्स भी आप इनको बोल सकते हो और इनके थुरू आप गेम को खेल सकते हो तो यह इसे खेलना पॉसिबल तो है यह दोनों चीजों का जुगाड आपके लिए हो जाएगा वीचाट अगाउंट भी बन जायागा चाइ कर लो और कुछ टाइम बाद इसका जो पब्लिक बीटा होगा जो ग्लोबल बीटा होगा उसी को खेलने ना बागी देखो मर्जी तुमारी है जो भी था वो मैंने बता दिया अब इसको खेलना है वो खेले और इसकी थोड़ी बहुत लीक्स वगरे भी हमें देते रहे तो हूँआा!